नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं IBN24 पर। जो ये शख्स इस समय मेरे साथ खड़े हैं, सुबह से आप इनकी लगभग दो खबरें देख चुके हैं। इनका नाम है गोपान वासुदेव, गोपन वासुदेव, जो कि मूल रूप से केरला के रहने वाले हैं। इनके साथ क्या कुछ हुआ ये आपने पहले भी सुना, लेकिन उससे भी ज़्यादा जब बातचीत मेरी हुई, मुझे दर्पण जी ने बताया कि इनका कुछ इस तरह का मामला है। दो खबरें इनकी चल चुकी थी, लोगों के लगातार हमारे पास फ़ोन आ रहे थे कि वो आपके पास केरल से आए हुए हैं, उनका सामान तो आपने ढूंढवा दिया, लेकिन आगे उनके लिए क्या कर रहे हैं, इन्हें कहीं भेज रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, क्या कुछ कर रहे हैं, क्योंकि सोशल मीडिया है, लोग बार बार फ़ोन करते हैं, पूछते हैं, तो इसलिए सोचा कि क्यों ना इन्हें बता दिया जाए कि इनके लिए फ़िलहाल अभी तक क्या किए। दोस्तों, सबसे पहले तो इनका वीज़ा बनवाने के नाम पर नेहा शर्मा नाम की लड़की ने इनके साथ धोखा किया। उसका नंबर इनके पास नहीं था क्योंकि इनका Karnal में फ़ोन और बैग चोरी हो गया था, लेकिन उस लड़की को तो हम ढूंढ नहीं पाए, इनका बैग ज़रूर हमारी कवरेज के बाद मिल गया। दूसरी बात, इनका जो बैग गुम हो गया था वो बैग भी खबर चलने के बाद जब मिलता है तो उसमें ये देखिए इनका पासपोर्ट था, इनके पासपोर्ट के साथ साथ इनके इंजीनियरिंग के डॉक्यूमेंट थे, क्योंकि ये शख्स मूल रूप से गाड़ियों के मैकेनिक हैं। और इनके पासपोर्ट पर देखिए कितनी स्टैंप लगी हुई है। ये सूडान में सूडान में नौकरी कर कर आ चुके हैं, वहाँ पर काम करते थे। ये देखिए इनके कई जगह वीज़े लगे हुए हैं सूडान के, और ये वहाँ पर नौकरी करते थे। लेकिन कोरोना काल में किस तरह से जो नौकरी है, इनकी नौकरी पर बात आ गई। और ये देखिए ये इनका आखिरी वीज़ा था। कोरोना काल में इनको नौकरी छोड़कर सूडान से आना पड़ा। इनकी एक पत्नी है, एक बेटा है, परिवार में माँ है, सब लोग हैं, लेकिन नौकरी ना मिलने से ये परेशान थे। नौकरी के लिए इन्होंने किसी को viza के नाम पर पैसे दिए और वो पैसे वो महिला धोखाधड़ी कर गई इनके साथ। और फिलहाल अब हम इन्हें Karnal से दिल्ली भेज रहे हैं और दिल्ली से इनकी टिकट बुक करवा दी गई है, क्योंकि और कोई टिकट बुक नहीं हो पा रही थी। तो हमने इनकी जो टिकट है वो एसी क्लास की, भैया आपकी टिकट बुक हो गया, आपका बुक हो गया?
हो गया हो गया हो गया।
कुछ कहना चाहोगे Karnal के बारे में, Karnal के लोग के बारे में?
Karnal के लोग तो बहुत अच्छा लोग है। थोड़ा छोटा मोटा प्रॉब्लम है तो भी इधर का बाकी लोग तो अच्छा है।
हम्म
नाइन्टी नाइन परसेंट आदमी लोग अच्छा है।
तो कहाँ का रहने वाले हो आप, कहाँ के रहने वाले हो?
मैं केरला केरला में रहने वाला है।
तो यहाँ क्यों आए थे?
मेरे को ये मेरे को वीसा देगा बोल के कनाडा का वीसा देगा बोल के मेरे को एक नेहा शर्मा नामक एक आदमी मेरे को धोखा दिया है।
कहाँ का वीजा? हम्म लड़की था, लड़की था, हाँ।
लड़ लड़की था। वो इधर आ इधर आने के लिए मेरे को चंडीगढ़ आने के लिए बोला, मैं चंडीगढ़ आ गया उसी टाइम बोला मैं चंडीगढ़ में नहीं है Karnal पे है बोला। फिर मैं Karnal पे आ गया, Karnal पे आ गया और रात हो गया, मेरे को रुकने के लिए कोई जगह नहीं मिला। मैं बस स्टॉप में बैठ गया था। रात को आधी रात में मेरा बैग पर्स मोबाइल सारा कुछ चोरी हो गया। मैं पुलिस स्टेशन में भी कंप्लेन किया और उनको भी कुछ पता नहीं चला। फिर बाद में मैं IBN24 का ऑफिस में आ गया। इधर आके इन लोगों को बोल दिया, वो लोग तो मेरे को हेल्प कर दिया।
मैं ये न्यूज़ डालने के बाद 10-15 मिनट के अंदर मेरे को मेरा बैग वापस मिला।
जो चोरी हो गया था बैग, क्या क्या बैग में था?
चोरी हो गया वाला बैग। मेरा बैग में मेरा पासपोर्ट है, मेरा अभी तक पढ़ा लिया वाला पूरा पढ़ाई का कागज़ पूरा था और आ, मेरा ड्रेस था, सारा कुछ आइटम था।
पढ़ाई का कागज।
खाली उसमें से मेरा मोबाइल और मेरा पर्स चो, चोरी हो गया बस।
तो अब का अब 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 कहाँ जा रहे हो आप?
अभी मैं IBN24 का कारण से मैं अभी दिल्ली जा रहा है।
हम्म।
सर को गले लग जाओ यार।
दिल्ली से मैं दूसरा जगह पे आ, काम ढूंढने के लिए जा रहा है।
कहाँ सूरत जाएगा?
सूरत सूरत जा रहा है। सूरत जाके मेरे को पता वाला आदमी लोग है उधर, उन लोगों के साथ जाके, हाँ मेरा दोस्त है, वो लोगों के पास जा रहा है।
दोस्त है आपका। तो मुझे ये बताओ गोपन भाई, आप अपने घर क्यों नहीं जा रहे? जो आपने मुझे बताया, आप अपने घर क्यों नहीं जा रहे?
मैं मैं पहले आपको बोला था मेरे मेरे को इतना पैसा नुकसान हो गया, ये तो मैं दूसरे आदमी के पास से हाँ, लोन पे लिया था।
हम्म। कर्जा लिया था। हम्म।
ये पैसा कैसे भी वापस करने का है ना, वो लोग भी थोड़ा,
जो पैसा नेहा शर्मा ने सत्तर हजार ले लिया वो आपने लोन लिया था।
हाँ मैं लोन लिया था एक एक आदमी के पास से
कितना कितना लिया?
दस बीस ऐसा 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 करके मैं लिया था।
ऐसा करके इकट्ठा किया। हम्म।
ये पैसा वापस नहीं करे तो वो लोग को भी मुश्किल है।
हम्म।
वो लोगों को बाल भी, भी अच्छा वाला आदमी लोग है ना, उन लोगों को भी प्रॉब्लम
तो आप चाहते हैं कि आप कमाकर पैसा, उनका पैसा कमाकर घर जाएं, तो आप घर नहीं जाएंगे वैसे।
खर जाएगा, बस नहीं जाएगा।
तो घर पे कौन कौन है आपके?
मेरा माँ है, बाप है, मेरा एक सिस्टर है, सिस्ट वाइफ और बेटा।
हम्म। वाइफ और बेटा। तो घर पे फिर कैसे चलेगा काम? अब आपके पास नौकरी नहीं है, पैसा नहीं है, काम कैसे चलेगा आपका? अब चलो गुजरात जा रहे हैं, आपका टिकट विकट तो बुक करवा दिया, लेकिन अब गुजरात जाके फिर नौकरी करेगा कुछ?
हाँ नौकरी करेगा उधर।
कौन सा क्या काम करता है तुम?
मैं गाड़ी का मैकेनिक है।
हम्म।
मैं बीस साल तक ये गाड़ी हेवी व्हीकल का मैकेनिक का काम किया है।
तो सूडान में भी रहा,
सूडान में भी काम किया, उसके पहले मैं दुबई पे भी काम किया है।
दुबई में भी किया।
हाँ दुबई में ही
विदेश
हम्म।
फोर्टीन इयर्स में काम किया, ईयर किया।
फोर्टीन ईयर किया। हम्म।
उसके बाद मैं
विदेश जाने का सपना पूछ लो सर उससे।
हम्म।
सूडान गया था।
हम्म।
विदेश दोबारा जाएगा?
तो अब जिस तरह तुम्हारे साथ धोखा हुआ, अब दोबारा विदेश जाना चाहता है? फॉरेन जाना चाहेगा?
फॉरेन मिलेगा तो जाएगा, क्योंकि मेरा परिवार को थोड़ा अच्छा फैसिलिटी मेरे को दे सकता है, इसके लिए।
हम्म। तो धोखा हुआ एक बार कनाडा का वीजा के लिए।
एक बार धोखा हो गया वीज़ा के लिए, उसी का वजह से और अच्छा वाला काम मिलेगा तो हाँ।
खाना वाना खाया कुछ आज?
और नेहा शर्मा को क्या कहना चाहोगे जिसने धोखा दिया है?
जिसने तुम्हारे साथ धोखा किया उसे कुछ कहना चाहोगे अगर वो देखे तो?
मेरा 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 फ़ोन चोरी हो गया। मैं दोबारा किधर भी जाके मेरा मेल आईडी ओपन करके उसका फ़ोन नंबर मैं निकाल दूंगा।
मुझे देना आप।
मैं इधर IBN24 को देगा।
आप लोग उसके ढूंढ के दोबारा किसी को भी ऐसा धोखा मत देने का, उसके लिए कुछ करने का।
हम्म। तो अब अब खुश है दिल में कोई दुख दिल में कोई दर्द तो नहीं?
मेरे को वही दर्द है बस, बाकी तो धोखा हुआ वही दर्द है मेरे को, बाकी तो सब ठीक है।
पैसा गुम हुआ दर्द है? जो धोखा हुआ। हम्म। ये खुशी है कि बैग मिल गया चोरी हो गया था।
वो तो बहुत खुशी हो गया, नहीं तो मेरा चालीस साल का ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगा।
हम्म। जिंदगी बर्बाद हो जाता। तो अब खुश है ना?
खुश है अभी।
अब टिकट बुक अच्छा तुम मुझे ये मना क्यों कर रहे थे कि AC का टिकट बुक मत करो और तो कोई टिकट मिल नहीं रहा था?
नहीं, आप तो मेरे को एक मदद कर लिया और आपको आ, आ, आपको आ, दिल में दर्द करने के लिए मेरे को इंटरेस्ट इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि आ, एक जगह गीला है, उधर से हमको थोड़ा मिट्टी निकाल सकता है, पूरा मिट्टी निकालेगा तो अपना पैर का नीचे से मिट्टी निकालना जैसा हो गया।
हाँ। नहीं, मेरे को दर्द नहीं कोई। हाँ। हम्म।
ऐसा मत करने का, वो मेरा आ, एक विश्वास है।
हम्म। चलो को, कोई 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 बात नहीं। अब ये आपका पासपोर्ट है ये आपकी टिकट है और अभी आपको वहाँ पे रेलवे स्टेशन छुड़वाएगा वहाँ से दिल्ली जाना दिल्ली से सुबह फिर ट्रेन मिलेगा।
हाँ। हाँ।
और जब सूरत पहुँचेगा तो नंबर भाई साहब का दिया वो नंबर पे फ़ोन करके बताना कि मैं पहुँच गया ठीक ठाक।
मैं फ़ोन करें बस।
हमारा काम तब खत्म होगा। फिर दोबारा कभी आएगा Karnal मिलने?
हाँ, मैं Karnal मिलने के मेरे पास कुछ पैसा है तो मैं आएगा, क्योंकि दोबारा धोखा होने के टाइम पे खर्चा करने के लिए
आएगा।
तुम्हारा टिकट करवा देंगे।
पैसा होना माँगता है ना।
हाँ नहीं तो धोखा नहीं वैसे आ जाना कभी ठीक है?
ठीक है, मैं इधर घूमने के लिए आएगा एक दिन, मेरे को अच्छा काम मिल गया, अच्छा सा पगार मिल रहे हैं बाद में एक बार आएगा मिलने आएगा आप लोगों को पूरा को मिलने के लिए मैं आएगा।
हम्म। मिलने आएगा। ये नाम क्या है आपका?
मेरा नाम गोबन, मेरा पूरा नाम गोबन वासुदेवन पिल्लई।
गोपन। गोबन वासुदेव पिल्लई इनका नाम है। सिंह साहब आपने सुबह से सुना इनका पूरा एपिसोड क्या लग रहा है आपको? आपने पूरी स्टोरी सुनी। अक्सर हम लोगों की मदद करते हैं, कई बार धोखा भी हो जाता है लेकिन इनके पासपोर्ट पे जैसे सूडान के वीज़ा भी लगे हुए हैं काफ़ी सारे लगे हुए हैं दुबई का वीज़ा लगे क्या लग रहा है आपको?
सर ये है कि अ, हमारे क्लाइंट भी हैं सचदेवा जी हैं एनडीआरआई के पास उनकी शॉप है। उनका मुझे सुबह फ़ोन आया कि भी ऐसे ऐसे करके एक बंदा है और केरला से बता रहा है उसके साथ धोखाधड़ी हुई है बड़ा रोने वाला है परेशान है। तो मैंने उनको यही बोला कि भाई आकर्षण सर हर दीन दुखी की हेल्प करते हैं आप IBN24 के ऑफिस में भेजो उसको जो भी हेल्प होगी हम करेंगे।
अच्छा आपने भेजा था उनको?
हाँ मैंने उनको बोला था कि भी आप उनको भेज दो।
हाँ।
फिर वो बोले कि भी बारिश हो रही है ये कैसे आएंगे मैं खुद ही आता हूँ।
हम्म। हम्म।
और मैं सर सचदेवा साहब का भी बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा उन्होंने इनकी हेल्प किया और आपको भी सर बहुत thanks बोलूँगा कि भाई जो एक ऐसा आदमी था जिसको और कहीं आस नहीं थी कहीं भी जाता सर ये धक्के खाता।
हाँ ये तो वापस नहीं जा पाना था इन्होंने।
लेकिन आई बी एन ट्वेंटी फोर के ऑफिस में आया इसका पासपोर्ट भी मिल गया इसकी टिकट भी होगी अपने परिवार में चला जाएगा।
एजुकेशनल डॉक्यूमेंट मिल गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल वो बहुत ज़रूरी है सर।
हम्म।
और यही सब लोगों से कहना चाहूँगा कि भाई को जो भी ऑथोराइज्ड कंसल्टेंट है उसी के थ्रू अपनी फ़ाइल लगवाएं। अगर विदेश में जाना है, स्किल्ड है, स्किल्ड हो आप, तो कभी भी ऐसे नेहा शर्मा के चक्कर में मत पड़ो। कई बार ना गलत कनेक्शन हो जाता है और ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है।
ये बड़ी बात कह रहे हैं सिंह साहब कि गलत कनेक्शन हो जाता है, क्योंकि अब्रॉड जाने के नाम पर इस तरह से लोगों को ठगा भी जाता है। मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, हम मंदिरों में लंबी लंबी लाइनें लगाते हैं, हम मंदिरों में दान देते हैं, देना चाहिए क्योंकि मंदिर भी हमारी वजह से चलते हैं, लेकिन उससे पहले ज़रूरत है इंसानियत की सेवा करने की, इंसान की सेवा करने की, क्योंकि हम अक्सर जिनको ज़रूरत होती है उनको दरकिनार करके मंदिर में चले जाते हैं, वहाँ पर डोनेशन की पर्ची कटवाते हैं, सोचते हैं भगवान शायद आशीर्वाद देने घर ही पहुँच जाएंगे, लेकिन भगवान आशीर्वाद तब देते हैं, भगवान अपना आसरा तब देते हैं जब हम इंसानियत की सेवा करते हैं, इंसान की सेवा करते हैं। तो मेरी आप सभी से अपील, इस वीडियो को देखने वाले इस वीडियो के साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। और इनकी जो मदद हुई है उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ सिंह साहब। एक बार मैं किताब पढ़ रहा था, उसमें लिखा था कि आपने स्टोरी सुनी होगी कि एक बाबा जी थे, वो जब जापान गए तो उनको अच्छे फल नहीं मिले। तो जब उन्होंने कहा कि जापान में तो अच्छे फल ही नहीं मिलते, तो वहाँ का जापानी था, उसने सुना तो उसको उसने उसको लगा कि अब ये हिंदुस्तान जाकर बताएंगे कि जापान के तो लोग ही अच्छे नहीं हैं, वहाँ तो अच्छे फल ही नहीं मिलते, मेरे देश की बेइज्जती होगी, इसलिए वो अच्छे फल लेकर आया ताकि वो जाकर किसी को ना कहें। हमने सिर्फ, हमने यानी हमारी पूरी टीम ने जो इनकी मदद की, उसका कारण यही था कि ये जाकर ये ना कहे कि Karnal तो बहुत बुरा शहर है। नेहा शर्मा ने भी जो धोखा है वो दे दिया और साथ ही मेरा बैग भी चोरी कर लिया, किसी ने मेरी मदद भी नहीं की, तो कम से कम अब ये ऐसा नहीं कह पाएंगे।
बिल्कुल सर, Karnal का हर एक नागरिक अगर ऐसा सोचे, आप जैसी उसकी नीयत हो, वो काम करे, तो Karnal सर बहुत आगे जाएगा सर।
ये तो वक्त बताएगा। तो अब आप हमारी टीम के साथ जाओ रेलवे स्टेशन, यहाँ से दिल्ली, फिर दिल्ली से गुजरात जाने का, और वहाँ जाके फ़ोन करने का, बोलना नहीं, नंबर दिया ना मैंने लिख के, ठीक है।
हाँ लिख के दिया, ठीक है।
सबको कुछ कहना चाहता है, थैंक यू करना चाहता है Karnal के लोगों को?
थैंक हाँ सबको थैंक यू बोल रहा है, खाली दो आदमी को छोड़ के बाकी सबको मैं थैंक यू बोल रहा है।
सबको।
बुलाती है मगर जाने का नहीं।
दो कौन कौन?
दो दो एक मेरा बैग चोरी किया वाला आदमी और एक नेहा शर्मा।
चलो, बैग चोरी वाले का भी मुझे लगता है धन्यवाद बनता है, अगर वो बैग फेंकता ना तो मिलना कुछ नहीं था, वो तो फ़ोन फ़ोन ले गया है ना,
वो तो वो भी हाँ वो भी एक बात सही है, लेकिन नेहा शर्मा को कभी भी नहीं छोड़ सकता है।
है ना। चलो कोई बात नहीं। तो मेरी आप <laughs> सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे शेयर ज़रूर करें। दोस्तों ये जो स्टोरी की है, ये स्टोरी उनके लिए है जो दूसरों की हेल्प करने से भागते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें समाज में प्रेरणा देने के लिए होता है। ये कोई नंबर बनाने की बात नहीं है, नंबर बनाने हो तो पता नहीं यहाँ पर पूरा दिन में कौन-कौन लोग आते हैं, किन के लिए क्या कुछ होता है, लेकिन ये एक सिर्फ प्रेरणा स्रोत कहानी बने, प्रेरणा स्रोत स्टोरी बने, सिर्फ इसलिए ये स्टोरी आपको दिखाई गई है। और जो भी लोग इस तरह से लोगों का सामान उठा लेते हैं, मेरी उनसे भी अपील है कि मेरे भाइयों, जिस तरह से बाहर से कोई शख्स आया हुआ है, ना जाने वो किस मजबूरी में है, आप उसका भी बैग उठा कर ले गए, फ़ोन ले गए। अब इस आदमी के पास कोई फ़ोन नंबर नहीं है, कोई पैसा नहीं है। फिलहाल इनको हमने पाँच सौ रुपये मुझे बताया था, उन्होंने दिए आपको सुबह जो आए थे सचदेवा जी ने, सचदेवा।
हाँ हाँ सुबह सुबह वो दे हाँ सचदेवा जी ने जी।
देवा जी ने दिए ना, पाँच सौ रुपये उन्होंने दिए हैं। इनका फिलहाल टिकट बुक करवा दे, खाना वाना खिलवा दे, जो और इनको जाने आने की ज़रूरत है, जितने पैसे इनको सूरत के लिए चाहिए वो भी इनको देकर अब भेजेंगे। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।